Hello engineers, this is Kanti. तो आज आपके लिए लाए हैं एक OLED, ठीक है, जो हम लोग OLED जो हम लोग यूज करते हैं वही OLED हम लोग आसानी से बना सकते हैं अपने घर पे। तो ये OLED actually में क्या है? तो OLED है ऑर्गेनिक लाइट इमिटिंग डायोड। तो ये जो लाइट इमिटिंग डायोड है इसको हमने घर पे बनाया है। तो अगर आप इस video को देख लेंगे तो आप भी आसानी से इस LED को किस प्रकार से घर पे बनाया है वो सीख सकते हैं और घर पे आसानी से बना भी सकते हैं। तो चलिए देर ना करते हुए हम लोग देखते हैं किस प्रकार से एक OLED हम लोग घर पे बना सकते हैं।
This video sponsored by Altium.com। यहाँ पे आप लोग आसानी से Schematic बना सकते हैं, PCB design कर सकते हैं, किसी भी प्रकार के गड़बड़ फाइल, बोम फाइल, ये सब कुछ आसानी से क्रिएट कर सकते हैं इस software पे। इस software के ट्रायल के लिए नीचे दिया हुआ लिंक पे क्लिक करें।
तो ये जो LED आप देख रहे हैं, इस LED का टेक्नोलॉजी जो है वो बहुत ही इजी है। अगर आप लोग अच्छी तरह देख लेंगे तो आप भी आसानी से इस तरह LED घर पे बना सकते हैं। तो इस पर देखिए दो वायर है, एनोड और कैथोड। तो ये कंपनी मेड है, हम लोग इसको घर पे भी आसानी से बना सकते हैं। जैसे कि मैंने बनाया है, अभी आप लोग देख सकते हैं इस प्रकार का LED। ये थोड़ा बड़ा है क्योंकि मैं इतना छोटा बना नहीं सकता अभी, तो इसलिए मैंने बड़ा करके इसको बनाया है। तो इस पर दो कंडक्टिव ग्लास हमने लगाया है, लगा के इसके अंदर जो सॉल्यूशन डाला है उसके बाद हम लोग इसका एनोड और कैथोड पे वोल्टेज देने पर ये काम करता है। तो ये जो सिस्टम है इसको हम लोग LED जो है इसको हम लोग किस प्रकार से आसानी से घर पे बना सकते हैं वो आज हम लोग सीखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का video. तो इस प्रोजेक्ट को बनाने के लिए सबसे पहले हम लोगों को इस तरह ग्लास खरीदना होगा। आप इसको ऑनलाइन कहीं पे भी आप इसको खरीद सकते हैं। तो ये हम लोग इस ग्लास को बोलते हैं ITO glass या फिर कंडक्टिव ग्लास, ठीक है। अगर आप नहीं खरीदेंगे तो आप घर पे भी आसानी से बना सकते हैं। मेरे चैनल पे जो पहला जो video मैंने डाला था डिस्प्ले के ऊपर, उसी तरह आप इसको घर पे आसानी से बना सकते हैं या फिर आप इसको खरीद के भी कर सकते हैं। तो अभी देखिए ये कंडक्टिव जो है वो एक तरफ पे ही होते हैं, दूसरी तरफ पे नहीं होता। तो मैं अभी आपको दिखाता हूँ। तो अभी देखिए इस पे नहीं हो रहा है, इस पे भी नहीं हो रहा है, ठीक है। तो जब भी इसको उल्टा करके देंगे तो शायद हो जाएगा अभी।
तो देखिए ये वोल्टेज आ रहा है इसमें, तो इसको भी मैं उल्टा कर देता हूँ। तो दोनों पे कंडक्टिव है एक तरफ और दूसरी तरफ कंडक्टिव नहीं है, ठीक है। तो अभी हम लोग इसी ग्लास को यूज करके हम लोग इस प्रोजेक्ट को बनाएंगे। तो सबसे पहले जिस तरफ कंडक्टिव है उसी तरफ हम लोग जो कि एक क्लोराइड है उसको हम लोग इस पर लगाएंगे सबसे पहले। तो अभी हम लोग क्लोराइड को लगाते हैं। तो अभी इस तरह एक सीपीयू का हम लोगों को फैन लेना होगा। तो इस पर हम लोग ग्लास को लगाएंगे, ठीक है, ताकि जब भी कंडक्टिव इस पर डालेंगे तो अच्छी तरह इस पर फैल जाए। तो अभी ग्लास को हमने इस पर फिट कर दिया है। तो अभी जो कंडक्टिव सॉल्यूशन है उसको देखिए, ये रहा इसका सॉल्यूशन। तो ये इसका नाम है एक्चुअली ट्रिस बाइपिरिडिन लिथियम क्लोराइड, ठीक है। तो ये बहुत बड़ा नाम है और आपको ये रेयर मिलेगा, ज़्यादा नहीं मिलेगा, सभी ऑनलाइन पे नहीं मिलेगा। तो इसको हम लोग इस पर एक बूंद डालेंगे। तो डालने के बाद फैन को हम लोग घुमा देंगे। तो अभी ये अच्छी तरह ये फैल जाएगा, ठीक है, पूरी जगह पे इसको फैलना चाहिए अच्छी तरह से। तो फिर से मैं और एक बूंद डालता हूँ। इस तरह आप लोग इस पर बूंद डाल के इसको फैलाना होगा और इसको सुखाना होगा, नहीं तो ये काम नहीं करेगा। तो इसको मैं अभी फैला दिया। अभी हम लोग इसको स्टार्ट करेंगे। तो अभी हम लोग हीट करके इसको सुखाएंगे। तो अभी देखिए ये सूख गया है। तो इसको सूखने के बाद हम लोग इसका जो कंडक्टिव पर हमने एक सॉल्यूशन डाला है और अभी दूसरा जो ग्लास है उसका जिस तरफ कंडक्टिव होगा, अभी इसका ऊपर की तरफ है, इसको हम लोग घुमा देंगे। घुमाने के बाद अभी हम लोग इसको इस तरह फिट करेंगे एक के ऊपर एक, ठीक है। तो दोनों तरफ हम लोगों को वायर लगाने का जगह इस पर रखना होगा ताकि आसानी से आप इस पर नेगेटिव और पॉजिटिव डाल सकते हैं, ठीक है। तो अभी हमने इस पर अच्छी तरह लगा दिया है। तो अभी क्लिप की मदद से इसको लगाएंगे। तो अभी इस क्लिप पर हम लोग इसको फिट करेंगे। तो अभी देखिए ये हमने फिट कर दिया है इस पर, अभी आप देख सकते हैं अच्छी तरह। और दोनों की तरफ हम लोग जो कि वायर लगाएंगे, जो कि कैथोड जो है वो होगा जहाँ पे हमने जो क्लोराइड को लगाया है, जो रेड कलर का, इस क्लोराइड पे हम लोग लगाएंगे नेगेटिव को। और जो उल्टी तरफ मैंने जो ब्लैंक ग्लास इस पे डाला था वो होगा पॉजिटिव।
तो अभी दोनों तरफ हमने लगा दिया है। अभी हम लोग इस पर वोल्टेज देंगे, देने के बाद ये ग्लो करेगा। तो अभी देखिए ये ग्लो कर रहा है। तो ये जो है ये एक OLED है। तो OLED हम लोग आसानी से इस प्रकार से घर पे बना सकते हैं।
तो देखा आपने किस प्रकार से आसानी से हम लोग एक सॉल्यूशन को लगा के हम लोग जो ग्लास है, ग्लास पे, कंडक्टिव ग्लास पे हम लोग लगा के एक OLED बना सकते हैं। तो इसी टेक्नोलॉजी को यूज करके हम लोग एक साइजेबल LED हम लोग बनाएंगे। तो जो LED हम लोग देखा है, जो LED हम लोग यूज करते हैं, उसी तरह हम लोग देखने वाला एक जो OLED हम लोग बनाएंगे। तो चलिए बनाते हैं किस प्रकार से आसानी से हम लोग एक OLED घर पे बना सकते हैं वो सीखते हैं।
तो अभी देखिए कंडक्टिव ग्लास जो है उसको आप लोग किसी भी शेप पे आप लोग इसको काट सकते हैं। तो मैंने इस तरह ट्रायंगल पे इसको काट लिया है ताकि LED देखने में अच्छा लगे, ठीक है। तो आप कंडक्टिव ग्लास जो है वो खरीदेंगे, इसको किसी भी शेप में आप काट के LED को बना सकते हैं। तो अभी चलिए इसको अभी काट लिया है, तो काट के अभी हम लोग इस पर जो कि सॉल्यूशन डाल के हम लोग इसको बनाते हैं। तो अभी आप लोग देख सकते हैं ये कंप्लीट हो गया है। तो इस पर हमने ब्लैक ट्यूब लगा दिया है ताकि ये देखने में अच्छा लगे, और इसके पीछे की तरफ हमने एनोड और कैथोड का वायर हमने इसमें से निकाला है। तो अभी इसको हम लोग चेक करेंगे, चेक करने के बाद देखते हैं ये काम करता है किसी अच्छी तरह, कितना अच्छी तरह ये काम करता है। तो अभी हम लोग इस बैटरी को लगाएंगे, इस पर लगाने के बाद देखते हैं ये काम करता है या नहीं करता। तो अभी देखिए ये काम नहीं कर रहा क्योंकि मैंने बैटरी को उल्टा लगाया है, एनोड और कैथोड मिला के इसको लगाना पड़ेगा। तो अभी देखिए अभी ये ग्लो कर रहा है, बहुत ही अच्छे से ये ग्लो कर रहा है। तो ये हमने घर पे इसको बना दिया है, आप भी इसको बना सकते हैं आसानी से।
तो देखा आपने किस प्रकार से आसानी से एक OLED हम लोग घर पे बना सकते हैं। अगर वीडियो को अच्छा लगा तो लाइक जरूर कीजिएगा और अपने दोस्तों को जरूर शेयर कीजिएगा। आज के लिए इतना ही, thank you दोस्तों, बाय।